नमस्कार आप देख रहे हैं प्रमार्थावाज व्यागराज जिले की विकास खंड कोराव अंतरगत ग्राम सभा का पूरी बढ़िया में गाउंवालों ने मिलकर एक व्यक्तिकत पशू बाड़े का निमान किया है जिसमें 45-50 पशू मौकी पर मौझूद है लेकिन वहाँ पर पशू को ना तो चारी की विवस्ता है और ना ही पानी पीने की यहाँ पर पशू को बंदी बना कर रखा गया है जब यहाँ के ग्राम प्रधान प्रमुद कुमार एबंबाहा की सेकेटरी प्रकास सिंग से बात करने पर पता चला कि उस बाड़े की जिम्मेदारी उनकी नहीं है इसको सरकार जाने या सरकार की जिम्मेदारी बनती है अगर देखा जाये तो यह एक प्रकार से पशू बंदी ग्रह बनाये गया है जिसमें आए दिन पशू मर रहे हैं इस पर बीडियो सेकेटरी HDM तहसीलदार किसी का भी ध्यान नहीं जा रहा पसो को मरने में उपर की समस्त अधिकारियों का काफी अच्छा योगदान दिख रहा है जहां मानने मुक्यमंती योगी आधितनाथ गायों की पूजा करते हुए दिखते हैं बही पर आला अधिकारी पसो की दशा पर चुपी साधे बैठे हुए हैं और सरकार की सपनों को तार तार किया जा रहा है इसका जिम्मेदार कौन है सेकेटरी, ग्राम प्रधान, HDM तहसीलदार या पूरा प्रसासन ही भश्रचार में लिप्त है